धोरण साथ, विग्णयान, प्रक्रण आठ, पवन, वावाजोडू अने चक्रवाद, विन्स, स्ट्रॉम्स अन्साइकलोन्स ओग्णिसो नववाणोंनी अधार मी ओक्टोबरे, ओडिशाना समुद्र काठाना विस्तार मां बस्सो किलोमीटर प्रती कल्लाक नी जड़ पे चक्रवाद त्राटक्यों जेने 45,000 घरोंने तबाकरीने, सित्तेर लाख लोकोंने बेघर करीना ख्या तेज वर्षनी 39 मी ओक्टोबरे, बसो सहीट किलोमीटर प्रती कल्लाक नी जड़ पे फरी बीजो चक्रवाद फरी थी ओडिशामा त्राटक्यों जेने समुद्रना मोजाओने 9 मीटर नी उचाई सुधी उचालया तेमा पण हजारो लोकोये पोतानो जीव गुमावयो, करोडो रुपयानी माल मिलकत नाश पामी चक्रवा ते, खेतीवाडी, वाहन व्यवहार, दूर संदेशा व्यवहार, अने विद्यूत पूर्वठा लईजती लाहिनोंने असर करी हती पण चक्रवाड छेशू, ते केवीरे ते उद्भवे छे, शा माटे ते आटलो विनाश कारी होय छे प्रस्तुत प्रक्रण मा आपणे आवा केटला प्रश्नोंना जवाब मेडव्वा माटे प्रयतना करीशू आपणे हवाना अनुसंधान मा केटलिक प्रवृत्यों थी शरुवात करीशू आ प्रवृत्यों वडे चक्रवाड ने लगती केटलिक प्राथमिक महित्योंनू स्पष्टी करण थशे आपणे शरुवात करीए ते पहला याद राखो के गतीशील हवाने पवन कहे छे हवा दबाण करे छे एर एक्जर्ट्स प्रेशर प्रवृत्ती आट पॉइंटे जारे जारे प्रवृत्ती माँ पदार्थने गरम करवानी वात आवे त्यारे घणी कालजी राग जो आवी प्रवृत्तियों तमारा कुटुमना वडीलनी हाजरी माज थाए ते सला भरियूं छे अथवा तमारा शिक्ष्यकनी हाजरी माज प्रवृत्ती करशो हवे पचीनी प्रवृत्तीमा तमने पाणीने उकालवानी जरुर पडशे, धाकणा साथे नो तीन पत्रानो डब्बोलो, तेमा अर्धा भाग सुधी पाणी भरो, ते पाणी उकले नहीं, त्या सुधी डब्बाने मीनबत्तीनी जियोतपर राखो, हवे मीनबत्तीने ओल्व तरतच डब्बाने धाकण वडे सजड़ बंद करीदो, गरम डब्बा साथे काम करवामा कालजी राग जो, हवे डब्बाने छीचरा धातुना पात्र, थाली के डीश जेवामा अथवा वाश बेजीन मा मुको, तेना पर ताजू ठंडू पाणी रेडो, डब्बाना आकार जो तमने टीन नो डब्बो न मले, तो नरम प्लास्टिक नी बोटल लो, तेमा गरम पाणी भरो, अने तेने खाली करिया बाद, तरतच तेना पर सखत रिते ढाकणू बंद करो, आ बोटल ने नलना वहता पाणी नीचे मुको, हवे तमारा केटलाक अनुभवोने याद करो ज्यारे तमे पतंग चगावो छो, त्यारे तमारी पीट पाचलती आवतो पवन, तमने पतंग चगाववामा मददरूप थाये छे, ज्यारे तमे हलेसा वाली होडी मा बेठा हो, त्यारे तमारी पाचलती आवतो पवन, हम्मेशा होडी ने अंकारवामा तमने सरलता आपे शो तमने सामेथी आवता पवन्नी दिशामा साइकल चलाववामा मुश्केली पड़े छे। तमे जानो छो कि साइकलनी ट्यूबने फुलावेली चुस्त राखवा माटे तेमा हवा भरवी पड़े छे। वड़ी, तमे ए पण जानों छो, कि जो साइकलनी ट्यूब मा वधुपडती हवा भराई चाय, तो ते फाटी जाय छे, ट्यूब मा रहेली हवा, शू करती होई छे? साइकलनी ट्यूब मा रहेली हवा, तेने केवीरिते योग्या अकार्मा राखे छे, तेनी तमारा मित्रोसा थे चर्चा करो, अब बद्धाज अनुभवो दर्शावे छे, ते हवा दबाण करे छे, जाड़ना पानड़ा, रस्ता पर लगाडेला कापडना बैनर, के ध्वज पगेरेनु पवनावे, त्यारे फरकवानु कारण, हवा अनुआ दबाण अज छे, हवा दबाण करे छे, ते दर्शावता बिजा केटलाक अनुभवो नी यादी, तमे बनावी शक्षो, चालो, हवे आपने या समझवा प्रयत्न करिये, के पत्रानो डब्बो, के प्लास् थाई जाए छे, जे अंदरना भागमा हवानु प्रमाण घटाडी नाखे छे, दब्बानी बहारना भागमा लागता हवाना दबाण करता, दब्बानी अंदरना भागमा हवानु दबाण घटी जाए छे, जेना कारणे डब्बो संकोचाई के दबाई जाए छे, आ प्रव प्रवरुत्ती आंट पॉइंट बै एक खाली बॉटल ना मुख नी साइज करता नानी साइज नो कागळ नो टुकड़ा नो डूचो वाली नानो दड़ो बनावो बॉटल ने तेनी बाजो माथी पकड़ी आड़ी राखो कि जे थी बॉटल नो मुख तमारी तरफ रहे प्रयत्न करो जुदी जुदी साइज नी बॉटलों माटे पन उप्रोक्त प्रवरुत्ती नो पुनरावर्तन करो तमारा मित्रोंने कागळ ना दड़ाने बॉटल नी अंदर फूख मारी ने नाखी देवा माटे पड़कारो पहेलियने बुजो नीचे ना प्रश्णोंनो विचार करवा लागया बॉटल मा कागळ ना दड़ाने अंदर नाखवा माटे मुश्केली गेम पड़े छे प्रवरुत्ती आट पॉइंट त्राण फुग्गा ओपर फूख मारवी लगभग समानकदना बै फुग्गा लो बन्ने मा थोड़ू पाणी भरो हवे बन्ने फुग्गाने लगभग समानकदमा फुलावी ने तेदरेकनी साथे दोरी बांधो हवे लाकडी के साइकलना स्पोक, साइकलना पैडाना सलिया पर बन्ने फुग्गाने इविरीते बांधो, जेथी तेमनी वच्चे आशरे 8-10 सेंटिमीटर नू अंतर रहे। हवे बन्ने फुग्गानी वच्चेना भागमा फूक मारो। तमे शुँ अपेक्षा राखियती? शुँ थयू? हवे फुग्गा पर जुदी जुदी रीते फूक मारीने जुओ, ये शुँ थाय छे? प्रवरुत्ती 8.4, शुँ तमे फूक मारीने उच्चे उठावी शको छो? 20 सेंटीमीटर लांबी अने 3 सेंटीमीटर पहली कागलनी पट्टीलो। तेने आकरुती 8.5 मा दर्शाव्या प्रमाणे तमारा हाथना अंगुठा तथा पहली आंगली वच्चे पकडो। हवे कागलनी पट्टीनी उपर ना भागमा फूक मारो। पहेली ए विचार्यूं के पट्टी उपरुज काई जशे? बूजुए विचार्यूं के पट्टी नीचे तरव वड़ी जशे? कागलनी पट्टीनों शूँ थशे? ते माटे तमे शूँ विचारो छो? चालो, प्रवरुत्ती 8.2, 8.3 अने 8.4 ना अवलोकनोंने समझवा प्रयत्ना करिये। शू तमारा अवलोकनों तमारी अपेक्षाने अनुरूप छे? इटले कि तमे विचार्यू हतु तेवाज छे? शू तमने एवो अनुभव थयो के हवानी जडब वदवा थी, तेनु दबाण घटी जाई छे? ज्यारे आपने बोटलना मोडा पर फूंक मारिये छिए, त्यारे बोटलना मोडा आगल हवानी जडब वधारे होय छे? जेते स्थाने हवानु दबाण घटाडे छे? बोटलनी अंदरना भाग मा तेना मोडा मा भाग करता हवानु दबाण वधारे होय छे? बोटल मानी हवा कागलना दड़ाने बहार धकेले छे? प्रवरुत्ती 8.3 मा तमे जोयू के ज्यारे तमे बनने फुग्गानी वच्चे ना भाग मा फुँक मारो छो त्यारे ते एक बिजा तरफ गती करे छे? आवू किवी रिते बन्यू? आवू एटला माटे बन्यू के फुग्गानी वच्चे ना भागनी हवानु दबाण कोई रिते घटी गईू? फुग्गानी बहार ना दबाण ने लिधे आवू एटला माटे बन्यू के कागलनी पटी पर फुग्ग मारता, पटी पर ना दबाण मां घटाडो थायो. आपने जोयू के पवनी जडप वत्ता तेस थाने हवाना दबाण मां घटाडो थाय छे. तमे कल्पना करी शको छो के ज्यारे घर ना छापरा पर थी खुबज वधू जडपे पवन फुकाई, त्यारे शू थतु होई छे? जो चापरू मकानी दिवाल साथे नबली रिते जोडाईलू होई, तो ते उच्चु थाईने उड़ी जाए छे. जो तमारी पासे आवो कोई अनुभव होई, तो तेने तमारा मित्रो साथे वेंचो. तो चाल छो, के ज्यारे हवा गती मा आवे छे, त्यारे तेने पवन कहे छे. हवा हम्मेशा वधू दबानवाला विस्तार थी, ओचा दबानवाला विस्तार तरफ गती करे छे. जेम दबाननों तफावत वधू, तेम हवानी जडप वधू. परंतु, कुद्रतमा दबाननों तेविरीते उत्पन थतो होई छे. शो, तापमानमा थता फेरफार नो, तेमा अफालो छे. नीजेनी प्रवरुत्ती तमने आ समझवा माटे मदद रूप थाशे. गरम थवा थी, हवानू कद वधे छे. एर एक्सपांज ओन हीटिंग. प्रवरुत्ती 8.5. एक कस्नलीलो, तेना मढ़ा पर रब्बरना फुग्गाने सहेज खेंचीने सखत पणे बांधीदो. तेने बरवबर फिट राखवा माटे तमे टेपनो पण उप्योग करी शको छो. हवे बीकरमा गरम पाणी भरो. तेमा फुग्गा वाली कस्नलीने मुको. बैके त्रण मिनिट सुधी अवलोकन करो कि फुग्गाना आकारमा कोई फेर्फार थाय छे? कस्नलीने बहार काडीलो. तेने ओरडाना तापमाने ठंडी पढ़वादो. हवे बीजा बीकरमा ठंडू बरफनू पाणी लैने, तेमा फुग्गा वाली कस्नलीने बैके त्रण मिनिट सुधी मुकी राखो. फुग्गाना आकारमा थाता फेर्फार नू अवलोकन करो. विचारीने नीचेना प्रश्नोना जवाब आपवा प्रयत्न करो. ज्यारे गरम पाणीमा कस्नलीने मुक्वामा आवे छे, त्यारे फुग्गो केम फुले छे? तेज फुग्गो कस नलीने ठंडा पाणीमा गोठवता शा माटे संकोचाई जाय छे? प्रथा मवलोकन पर्थी आपणे एवो निशकर्ष तारवी शक्ये के गरम थवा थी हवा फुले छे? प्रस्रण थाय छे. हवे तमे कही शको खरा? के कस नलीने ठंडी पाडवामा आवे छे, त्यारे तेम माती हवानू शू थाय छे? हवे पचीनी रस्प्रत प्रवृत्ती वडे तमे गरम हवा विश्वय वधू समझ मेढवी शक्षो. प्रवृत्ती आट पॉइंट छे. समान कदनी बैक आगलनी खाली को थळियो अथवा खाली पेपर कपलो. आइसक्रीम माटे सामान्य रिते वप्राय चे ते. हवे धातू के लाकडाना सलयाना बन्ने छेडा पर ते ओनो खुल्लो भाग नीचे आवे. ते रिते उंधी राखी ने दोरी वडे लटकावी दो. हवे सलयानी मध्य भाग मा दोरानो टुकडो बांधी ने आकरुती आट पॉइंट सात मुजब वडे बनेला त्राजवानु संतुलन शा माटे खोरवाई गयू. शो आ प्रवृत्ती दर्शावे छे कि गरम हवा उँचे जाय छे. ज्यारे गरम हवा उपर जाय छे त्यारे ते कोथडी ने उपर तरफ धकेले छे. त्राजवानु आ संतुलन एवू सूचवे छे कि गरम हवा ठंडी हवा करता हलकी होय छे? हवे तमे समझावी शक्षो कि शा माटे धुमाडो हम्मेशा उपर तरफ जगती करे छे? वडी ए पन याद राखमू जरूरी छे कि गरम थवा थी हवा फैलाय छे औने वधू जग्या रोके छे. ज्यारे कोई वस्तू वधू जग्या र परिस्तितियों सर जाय छे, जेमा कोई स्थल नी हवा गरम थैने उपर जाय छे. ते स्थले हवानू दबान घटे छे. आजु बाजु थी ठंडी हवा ते जग्या पुर्वा धसी आवे छे. जे थी हवानू सम्वहन थाय छे. जे तमे प्रक्रण चार मां शिखी गया. प्रुथिवीपर्नी सपाटी असमान रिते गरम थावाने कारणे पवन्नो प्रवा उत्पन थाय छे. विन्ड करंस आर जेनरेटेद डू टू अनिवन हीटिंग अन्द अर्थ. आ परिस्तितियों नीचे मुझब छे. ए. दुरूव प्रदेशों तथा विशुव वृत्तिय प्रदेशों नू असमान रिते गरम थावूं. अन्द इवन हीटिंग बिट्वीन द इक्वेटर अन्द पोल्स. तमे भुगोल मां कदाज भणेया छो. ए. विशुव वृत्त पासे ना प्रदेशों सूर्यना प्र तामा आवेली ठंडी हवा विशुव वृत्त ना प्रदेश तरफ गती करवा लागे छे. आ पवन्ना फूंकवानी दिशा उत्तर अने दक्षिन दिशा थी विशुव वृत्त तरफ नी होय छे. दुरूव प्रदेशों पासे नी हवा लगभग साहींट डिग्री अक्षा आगलनी गरम हुफाली हवा उचे चड़े छे अने दुरूव प्रदेश नी ठंडी हवा तेनी जग्यालिवा धसी आवे छे. आरिते आक्रुती 8.8 मा दर्शाव्या मुझब दुरूवो थी हुफाला गरम प्रदेशों वच्चे पवन्नो प्रवा रचाए छे. मने नवाई ए वातनी लागे छे क्या आक्रुती मा दर्शावेली पवन्नी दिशा शामाटे बराबर उत्तर दक्षिन दिशा तरफनी न थी? पवन्ना प्रवानी दिशा उत्तर दक्षिन दिशामा उत्तर थी दक्षिन के दक्षिन थी उत्तर तरफ नी होवी जोईए परन्तु प्रुत्वीना परिब्रमणना कारणे तेनी दिशामा फेरफार थाये छे B. जमीनने पाणीनू असमान रिते गरम थवू Uneven Heating of Land and Water तमे प्रक्रण चार मा दरियाई प्रवाहो अने जमीनना प्रवाहो विशेवाचियू हतू उन्नाला मा विश्युव वृत्तनी नजीक जमीन जडब्थी गरम थाये छे अने मोटा भागना समय जड़ाश्रय तथा समुद्रनी सापेक्षे जमीननू तापमान वधू होय छे जमीन पर्थी हवा गरम थईने उच्चे चड़े छे जेने कारणे पवन नो प्रवा समुद्र तरफ ती जमीन तरफ नो होय छे जेने मौसमी पवनो मौनसून विंज कहे छे मौनसून शब्द अर्बी शब्द मौसम पर्थी आवेलो छे जेनो अर्थ रुतू थाई छे शियालामा पवनना प्रवानी दिशा उल्टाई छे ते जमीन थी समुद्र तरफ नी होय छे हुँ जानवा मांगू छू क्या पवन आपणा माटे शू करी शके छे समुद्र पर्थी आवतो पवन पाणीनी वराल अने वर्साद लावे छे जे जल चक्रनो एक भाग छे गरम मौसमी हवा पोतानी साथे पाणीनी वराल लईने आवे छे जेने कारणे वर्साद आवे छे वादलो वर्साद लावी ने आपणने आनन्नो अनुभव करावे छे आपणा देशना खेडू तो पाक माटे मोटे भागे वर्साद पर आधार राखे छे वादलो ने वर्साद माटे घणा लोक गीतो प्रचले छे जो तमें आवों कोई गीत जानता हो तो तमारा मित्रों साथे तेने गाव। अहीं आवों एक गीत आपेलूं छे। जो के वर्साद दरेक वखते सुख दायक होई छे तेवू नथी। ते घणी वार मुश्केलियो पणू भी करे छे। तमें आवी केटलीक मुश्केलियों नी यादी बनावी शको खरा। तमें ते माटे तमारा शिक्षक अने मातापीता साथे वर्साद ने लगती मुश्केलियों तथा तेना उपायों नी चर्चा करी शको छो। केटलीक प्राकृतिक घटनाओ एवी परिस्थितीने जन्म आपे छे जेती होनारत सरजाय छे जे नाथी मनुश्य, प्राणियों तथा वनस्पतीने माटे संकट उभू थाय छे। तो चालो आपणे तेमाती बै परिस्थिती गाजवीज साथेनू वावा जोडू अने चक्रवात विशे अभ्यास करिये।